स्ब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल को और बेल आइकन दबाना मत बूलिए श्राम सिंग राजपूर का सुसाइट केस अभी भी एक ऐसी गुद्धी है जिसको सुलजाया नहीं जा पा रहा है अब इस केस में एक नए शक्स का आगवन हुआ है दिपेश सावंत को माना जा रहा है जब शुशान्त में फासी लगाई थी या उनका मॉडर हुआ था उस वक्त वो घर में ही मौजूद थे इसके बावजूद अभी तक वो छुप रहे थे और अब ईटी को उनके वारे में पता चला है और आज उनसे भी पूशताच करी जाएगी अभी तक ये माना जा रहा है कि दिपेश सावंत से कुछ ऐसी जानकारी मिल सकती है जो इस केस को सुलजाने में फायदा दे और ईडी ने शुशान के परिवार से रिया चक्रवर्ती के साइट से सबसे रिटिन फायल समिशन मांगा है सभी लोगों से रिटिन बयान मांगे गए हैं जिससे की सारी चीजें CBI के सामने आए और शुशान की बहन ने भी ट्वीट करके अपना एक वीडियो मेसेज चारी किया था जिसमें उनका कहना था कि सब उनकी साहरता करें और सच सब के सामने आना चाए आज के लिए बस इतना ही आगे की खबरों के लिए जोड़े रहे हमारे साथ